अपनी बुराई करना सबकी आउकात नहीं है जिस दिन राहुल गांदी जी ने कहा था हाँ मैं पप्पू हूँ उससे दिन मैंने कह था या तो या आदमी परिपक को हो रहा है और या विचिप्त हो रहा है और 2024 के इलेक्शन ने साबित कर दिया कि वो आदमी परिपका आप देखिए आपके सामने दो लोग हैं संगर्श करना पड़ेगा बचो के नहीं नरिंदर मुदी जी ने अपने जीवन के आरंभ में किया आज फसल काट रहे हैं बाहुल गांदी जी ने अब किया 20 साल बेजिती सह ही अपमान सहा कई बार तो हमीरे कमेंट किया लेकिन वह आदमी साधना करता रहा करता रहा करता रहा चलता रहा घूमता रहा मिलता रहा लोगों से गले लगाता रहा और परी निकल गया है उसाधनी का 2024 में इस बार की कट आफ 90 प्लस जाएगी 99 सीट उसाधनी के पास है पर दोस्तों आज के वीडियो में हम समाजने की कोशिस करेंगे किस तरह से राहो गांधी खुद को हिंदुस्तान की राणिती में इस्थापित कर रहे हैं और नई परंपरा को गढ़ने की कोशिस कर रहे हैं वो जिस तरह से जमीन की राणिती करने पर उतरे हैं उसको देखते ह हुए संपूर जो सत्ता है वो भी और जो पूरे विपक्स के लोग है वो भी उनको एक नई दिशा दिखाई देती किस तरह से राणिती होनी चाहिए और किस आधार की चीजों को बदला जा सकता है देश ही नहीं चाहिए और चीजों को जान रहे थे उसी आधार पर उनको कटाक्स कर रहे थे लेकिन अब वह जिस तरह से उनके दोहजार चोविस में इस बार की कट आफ 90 प्लस जाएगी 99 शीट उसाधनी के पास है परी निकल लाए उसाधनी का उन्तिसमें अगर इसी वह शाधना करता रहा व्यक्ती तो मेंस भी निकलेगा और इंटर्वीव निकलेगा बस राहूल गानी तैयारी न छोड़ें अगर इस तरह से साधना वो करते रह गए तो 29 में उनका मेंज भी निकलेगा और इंटर्वी भी निकलेगा परमपराओं का खेल हुआ करता था और सत्ता परिवार केंदित होती थी परंद फिर आया लोकतंत्र लोकतंत्र ने अपनी प्रभुता के छाप दुनिया वर में छोड़ी और नई परमपरा इस्थापित की अब वो परिस्तिया नहीं थी कि सिर्फ परिवार के आधार पर आप को सत्ता हस्तांतित करने की बात कर रहे हैं तो आपके आखों के सामने मोगलिया सल्तनत तो असोक का इस्तम और चंधुप के विरासत नजार आती हैं लेकिन आज लोकतंत्र में सिर्फ गांधी परिवार होने पर भी आपको सत्ता प्राप्त नहीं होगी आपको जमीन पर उत समझा और आत्म साथ किया या बास सिर्फ अवद ओजा नहीं बोल रहे हैं पुरा विस्त बोल रहा है पूरा भारत बोल रहा है वो अवद ओजा जिनके बारे में खबरे उड़ा करती हैं कि बीजेपी की पार्टी से प्रियाग राज सीट से वो चुनाओ लड़ना चाहते हैं लोगों से गरे मिलता रहा आज राहूल गांदी की बाद एक साथ हो गए कि वो जन्नेता के रोप में आकर के सामने हिंदुस्तान की राणिती में खड़े हो गए हैं दोस्तों इस बात को समझे कि जो पढ़े लिखा वर्ग है वो भी इस बात को समझ रहा है और देख रहा है कि किस तरह से रावल गांदी संगर्श कर रहे हैं और हिंदुस्तान की राणिती में एक नई दीवार एक नई रेखा खीचने के लिए सामने प्रस्तुत हैं इस वीडियो में इतना ही आप बने रहे हैं माय दो बोल नूस पर हम कोशिश करेंगे इस तरह की वीडियो आपके सामने प्रस्तुत करते रहें मैं अमिर खानाजाद जाहिंद जाए वारत